वो आनन्दपुर नाम का एक गाउं था जहां पर कीर्थी और बालू नाम के भाई बहन रहते थे बचपन में ही उनके माता पिता के देहान के वज़े से वे आनाथ हो गए थे खाने के लिए अन्नके अभाव में वे दोनों तिल मिला रहे थे रिष्टेदार भी उनका ध्यान नहीं रखते थे इसलिए वे दोनों चलते हुए शहर पहुंच गये उन्होंने सोचा कि शहर में कुछ खाने मिल जाएगा उनकी कोई सहायता कर देगा ऐसा वो सोच रहे थे वे दोनों जब सड़क पर चल रहे थे तो एक बड़ी सी कारा कर किर्टी से टकरा गई किर्टी के पैर पर गहरी चोट लगी वो जोर-जोर से चिल्लाने लगी तुरंट कार से उतर कर जमिनदार की पत्नी पवित्रा आई क्या हो अवेटा तुम्हें? कोई बात नहीं, मैं तुम्हें अस्पता ले जाती हूँ चिन्ता मत करो, तुम्हें कुछ नहीं होगा वैसे भी तुम दोनों इस तरह सड़क पर क्यों चल रहे हो? हमाना थे, हमारा कोई नहीं खाना काकर हमें हफता हो गया इसलिए हमें शहर आये हैं हमें लगाया खाने को मिल जाएगा मुझे बचा लीजिए अगर मैं मर गई तो मेरा भाई अकेला हो जाएगा मेरे साहता कीजिए चलो तुरंग तुम्हें अस्पताल ले जाती हूँ वहां से अपने घर ले जाऊंगी तुम्हें खाने की कोई कमी नहीं होगी इस तरह प्यार का ढोंग रच कर वो उन्हें अस्पताल ले जाती है इलाज कराने के बाद वो उन्हें अपने घर ले गई कुछ दिनों के बाद उसका घाव ठीक हो जाता है तब पवित्रा का असली रूप बहार आता है उसने दीरे दीरे बच्चों से घर के काम करवाना शुरू किया अंदर क्या कर रही हो? मुझे भूक लगिये जल्दी से नाश्ता बनाओ हाँ माजी, मैं अभी बना कर लाती हूँ दीदी, आपका घाव ठीक हो गया है न? अब हम यहाँ से दूर चले जाएंगे वरना ये हमसे काम कराती रहेंगी हम दोनों तो अनाथ है हमारा कोई नहीं घर भी नहीं, कहां जाएंगे? वो सब तो ठीक है दीदी पर यहाँ पर बहुत काम करवा रही है काम वालों से भी बत्तर हालत है अपनी हमें क्या जरूरत है इसकी? हम कोई और काम ढूंड लेंगे बहार जाकर कोई काम करने से तो हम यहीं रहकर काम करेंगे तीन समय का भोजन मिलेगा तो और कुछ मत बोल वो दोनों बात कर रहे थे पवित्रा तभी आई कहां मर गई? नाश्टे का कहकर कितना समय हो गया भूख लग रही है बस अभी लाती हो माजी ऐसा कहकर किर्टी दोड़े-दोड़े नाश्टा लेकर आई पवित्रा एक नंबर की कंजोस थी इसलिए उसने अपनी काम वाली को भी घर से निकाल दिया कीर्टी से ही बर्तन मंजवाती और कपड़े धुलाया करती ऐसे बहुत काम कराती हम दोनों चाहेंगे भी तो यहां से नहीं जा सकते क्यों नहीं जा सकते दीदी? यही काम बाहर करेंगे तो हमें पैसे भी मिलेंगे बाहर जाओगे तो पता चलेगा खाना कितने मुश्किल से मिलता है मैं कहां तुम्हें भार उठाने लगा रही हूँ घर के कुछ कामों में सहायता ही कर रहे हो और क्या? इसकी बातों का बुरा मत मानिये माजी ये ऐसे ही कह रहा है मैं इसे समझाँगी आप जाइए इन्हें ऐसे ही छोड़ दूँगी तो किसी भी दिन खिसक लेंगे अच्छा होगा अगर होटल वाली लड़की को निकाल कर मैं उसकी जगे इसे रख लू और घर के काम बालो कर लेगा अगले दिन पवित्रा ने कीर्थी को बुलाया बेटा कीर्थी होटल में काम करने वाली लड़की की सहत ठीक नहीं वो हफते बार नहीं आएगी तुम होटल जाकर वहां का काम संभालो बालो यहां मेरे पास रहेगा ये नहीं होगा मैं अपने दिदी के बिना नहीं रहूँगा यहां तो हम काम कर ही रहे हैं अब क्या होटल का भी काम करें तो चुप कर बड़ों से ऐसी बात नहीं करते उनसे माफी मांगो मैंने ऐसे क्या गलत कह दिया दिदी सच तो कहा मैंने यहां काम कर ही रहे हैं वहाँ क्यों जाए? होटल में आने वाली लड़की की सेहट ठीक नहीं, इसलिए जाने के लिए कह रही हूँ. ये सब नहीं होगा, मैं नहीं मानता. तो कुछ नहीं जानता, चुप कर, मेरी बात को समझ. केती अपने भाई को बगल में लेकर गई. अब हम यहाँ से जाएंगे, तो खाने के दिक्कत हो जाएगी. तो थोड़ा धीर शक, जैसे ही मोका मिलता है, हम यहाँ से चले जाएंगे. ठीक है दीदी, तुम जैसा को हो वैसे ही. कुछ दिन योहीं बीते. कीर्थी और बालू, घर में एक दिन कोई नहीं था, तो धीरे से घर से निकल गए. पवित्रा ने घर लट कर देखा कि घर पर बच्चे नहीं थे. उन बच्चों को ढूनने के लिए पवित्रा ने नौकरों को बेजा. उन नौकरों के हाथ बच्चे ना लगने पर वे वापस घर लोटे. फिर पवित्रा ने सोचा कि भूग के मारे जब पेट जलेगा तो वे बच्चे वापस आ जाएंगे. कीर्थी और बालू, बहुत दिनों तक काम धूनते हैं, पर उन्हें कोई काम नहीं मिलता. भूग के मारे दिल मिला रहे थे. वो आते जाते हुए लोगों से भिक्षा मांग रहे थे. उन दोनों ने बिंती करते हुए भिक मांगी. पर किसी ने भी उनकी कोई साहता नहीं की. बालू, ऐसे ही रहा तो हम भूग से मर जाएंगे. चल वापस पवित्रा जी के यहां जाते हैं. वहां रहेंगे तो तीन समय का खाना ही मिल जाएगा. वहां जाना मुझे बिलकुल बसंद नहीं दीदी. और वैसे भी अब वो हम पर घुस्से में होगी. बिन बताय जो आगे. तो चिंता मत कर. ये सब मैं संभालूँगी. चल अभी. ऐसा सोचकर वे दोनों वापस पवित्रा के पास चले गए. पवित्रा बहुत घुस्से में थी. इतने दिन कहां मर गय थे? अब भूग से पेट जल रहा है तो वापस लोटे हो. ऐसी कोई बात नहीं माजी. हमारे दूर के रिष्टेदार का देहां दुआ था. उन्हीं से मिलने गए थे. आपको बताना चाहते थे, पर आप शहर में नहीं थी. अच्छा तो ये बात है. ठीक है, अब खाना खालो और काम पे लग जाओ. ऐसा कहकर पवित्रा वहाँ से चली गई. बच्चों ने पेड़ भर खाना खाया. और अपना काम करने लग जाते हैं. यूहीं अन्न की अभाव के कारण, वे दोनों पवित्रा के पास रहकर, उसका काम करते हुए, दुखों का अनुभव करते हुए, जो भी मिला वो खाकर गुजारा कर रहे थे. अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी, तो इसे लाइक और कमेंट करना, और ऐसे इंट्रस्टिंग स्टोरिस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना. वो खड़कपर नाम का एक गाउँ था, जहाँ पर बालो और किर्टी नाम के भाई बहन रहा करते थे. वे दोनों अनाद थे. उनका कोई नहीं था, किसी का सहारा नहीं था. वे दोनों एक दिन भीट मंगते हुए एक घर पहुंचे. उस घर में रचनी नाम की एक औरत रहा करती थी. वो सबजियां बेचा करती थी. उसने उन दो आनाद बच्चों को देखा. कौन हो दूम और यहां क्यों आये हो? ऐसे उनसे जानकारी पूछ रही थी. बच्चों ने रोते हुए जवाब दिया. हमारा आके पीछे कोई नहीं, हम पर दया कीजिये. दो दिनों से हमने कुछ नहीं खाया. इस तरह उन दोनों ने दुखी होकर मासोमियत से पुझा. उस औरत ने हां कहा और उन्हें खाना दिया. उसके बाद रजनी ने उन बच्चों से कहा, देखो बच्चो, अगर तुम लोग मेरे साथ रहकर काम करोगी, तो तुम्हें तीन समय का खाना दूँगी. ठीक है, हम आपके पास काम करेंगे. बच्चों का ये जवाब सुनकर रजनी बहुत खुश हुई. उस दिन से वो दोनों बच्चे रजनी के साथ गली-गली घुमकर सबजियां बेचा करते और पैसे कमाते. इस तरब वो अपना काम किया करते. वो उनसे कमाई के पैसे लेती और उन्हें खाना दिया करती. ऐसे बहुत दिनों तक चलता रहा. एक दिन एक जोतिश उनके घर के सामने से जा रहा था. जो हुआ वो बताऊंगा, जो होगा वो बताऊंगा. मा का बुलावा है, जगदंबा का बुलावा है, दुखी मत हो, अच्छे दिन आएंगे. ऐसे आवाज लगाते में घूम रहा था. ये देख रजनी ने उसे रोका. अरे ओ बाबा, क्या तुम सच में जो होगा वो बताऊंगे? ऐसे चौंकर रजनी ने पूछा. वो दिन ना दिका जब चिंता मुक्त हो सको, जहाँ देखो दुख ही दुख, अच्छे दिन का नामों निशान नहीं दिख रहा. अरे, तब तु इसका कोई उपाई हो तो बताईए. उपाई तो है, बिल्कुल है, नर्बली चड़ानी होगी, नर्बली से तेरी कस्ट दूर होंगे, तब ही अच्छे दिन आएंगे. उसकी ये बाते सुनकर रचनी हैरान हो गई. ये कैसी बाते कर रहे हैं तुम, इंसान को मानने की बात कर रहे हो, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है. ऐसा कहरकर उसने गुसे से उसके मुँपर पैसे फैंके और जाने के लिए कहा. उसने जाते जाते कहा, अरे ओ बैना, तेरे गर पर जो एक लड़की और लड़का रह रहे हैं न, उनकी बली चड़ाएंगी तो, रातो रात करोडों की मालकिन हो जाएगी, दन्वान हो जाएगी, मेरी बात मानो, पुन्णम की रात ये काम करके देख लेना. उसने ये सब कहा और वहां से चला गया, लेकिन रजनी ये सोच कर दुखी होने लगी, पर मन ही मन, वो उसकी बातों को बार बार सोचने लगी थी. क्या ये जो कह रहा है वो सच हो सकता है, बच्चों को मानने से क्या मैं सच में करुडपती बन जाऊंगी? ऐसे वो जोतिश की कहीं बातों को बार बार सोचने लगी, और बच्चे घर से निकल कर उसके पास आए, माँ हम सबजिया लेकर जा रहे हैं, आप पीछे पीछे आओगी न? रजणी ने उनसे हा कहा, दोनों बच्चे ठेला लेकर सबजी बेचने निकले, घर पर रजणी ये सोचकर दुखी हुए जा रही थी, ये बच्चे तुम मुझे मा कह कर बुलाते हैं, ऐसे बच्चों को मैं कैसे मार सकती हूँ? ऐसे नन्ही जान को मैं कैसे मार सकती हूँ? ये सब सोचते हुए वो दुखी हुए जा रही थी उस दिन वो सब्जी बेचने गई भी नहीं बच्चे सारी सब्जियां बेचकर पैसे लेकर घर लोटे और उन्होंने वो पैसे रजनी को दिये मा अज बहुत सारी कमाई हुई और पता है एक भी सब्जी नहीं बची ऐसा कहकर बच्चों ने उसे रुपे दिये रजनी ने रुपे लिए और उनकी तरफ देखते जा रही थी मा बहुत भूग लगी है खाना दोगी बच्चों के ऐसा पूछने पर रजनी ने हां कहा और उनके लिए खाना ले आई दोनों ही बच्चे खुशी-खुशी खाना खाते हैं बच्चों, तुम्हारे माबाप कौन है? आखिर तुम दोनों अनात कैसे हुए? मा, हम नहीं जानते कि हमारे माता-पिता कौन है हम तो कई दिनों से सड़क पर भीग मांग रहे हैं हमने हमारे नाम भी खोदे रख लिए पर यहां आने के बाद मा की कमी हमें नहीं मैसूस होती आपके वज़े से बच्चों के ये बाते सुनकर रजनी की आँख भर आई और वो अंदर चली जाती है ऐसे ही कुछ दिन गुजरे देखते ही देखते पोनम की रात आई घर पर सभी सो रहे थे अचानक रजनी उठी जटके में करोडो कमाने के लिए मुझे इन बच्चों को मार नहीं होगा और कोई चारा नहीं है मुझे कुछ और सोचना नहीं चाहिए रजनी ने ऐसा ठान लिया और उस लड़के को उठा कर पानी के टंकी में उसे डाल दिया मा सास नहीं ले पा रहा हूं मा मा मैं सास नहीं ले पा रहा हूं। ऐसे वो जोर-जोर से चीखने लगा। ऐसे चीखते हुए सास ना ले पाने के कारण वो मर गया। और रजनी जटके से उठ जाती है। दर असल ये रजनी का देखा हुआ एक बुरा सपना था। बच्चे भी इस आवास से उठ जाते हैं और अपनी मा से पुछते हैं कि क्या हुआ। रजनी उन्हें गले लगा कर कहती है। मेरे मन में ऐसी कोई दुरुष्ट सोच नहीं है। बहला इंसान को माने से कोई करोड़ पती क्यों बनेगा। वैसे भी किसी के जान के बदले में मिला पाप का पैसा मुझे चाहिए भी नहीं। अंध विश्वास के चलते मैं हत्यारन नहीं बनूँगी। रजनी ये कहकर रोने लगी। बच्चों को कुछ समझ में आया नहीं। वे दोनों मा सुमियत से उसे देखे जा रहे थे। बच्चों मैंने तुम्हें जना नहीं पर मा जैसा प्यार दूँगी। तुम पर कोई कश्ट आने नहीं दूँगी। मेरे मन से पैसे कवानी की आस भी मैं छोड़ रही हूँ। भगवान की कृपा रही तो पैसा अपने आप आ जाएगा लेकिन मैं इसके लिए कोई गलत काम नहीं करूँगी। फिर रजनी उन दोनों को गले लगा कर रोने लगी। वहाँ पर क्या हो रहा था दोनों बच्चों को बिल्कुल समझ में नहीं आया। पर रजनी को रोता देख वो दोनों बच्चे भी रोने लगे। रजनी ने उस दिन से जोतिश की कही बातों को अपने दिल से निकाल दिया। अपने बच्चों को प्यार देते हुए वो खुशी से रहने लगी।